हेलो फ्रेंड, इजी टेक्निकल में आपका स्वागत है। मैं हूं सूरज और आज मैं सी प्लस प्लस में बताने वाला हूं कि आप थ्री नंबर को एंटर करोगे तो तीनों नंबर को कैसे चेक करना है कि क्या तीनों नंबर इक्वल है या नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए एप्लीकेशन आपको ओपन करना होगा देव सी प्लस प्लस और मैं यहाँ पे एक लाइब्रेरी ऐड करता हूँ हैश इंक्लूड आई स्ट्रीम एंड लिखता हूँ using name space S T D और इंट मेन लगा दे रहा हूँ। यहाँ पे ए, तीन वेरिएबल बनाने होंगे फ्रेंड, ए बी सी के नाम से वेरिएबल बनाता हूँ। और यहाँ पे क्योंकि मुझे तीन नंबर यूजर से इनपुट लेना है तो मैं यहाँ पे मैसेज प्रिंट कर दे रहा हूँ enter any three number. Three number enter करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको ए बी एंड सी को अंदर ले लेना है। एक इफ कंडीशन लगाना है कि यदि ए इक्वल हुआ बी से एंड ए इक्वल हुआ सी से, अगर ये कंडीशन सही रहा तो मुझे सी आउट में प्रिंट करना है नंबर इज इक्वल, सॉरी मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ऑल नंबर इज इक्वल. और अगर ये स्टेटमेंट फॉल्स हुआ फ्रेंड तो मैं यहाँ पे एल्स में एक मैसेज प्रिंट कर दूंगा नंबर इज नॉट इक्वल. और यहाँ पे फ्रेंड मैं अब एग्जीक्यूट करता हूँ। यहाँ पे एक ऑप्शन है कंपाइल एंड रन का, मैं इसे क्लिक करता हूँ। मुझसे नेम पूछा जा रहा है तो एसके के नाम से मैं सेव करता हूँ और मुझे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। ओके फ्रेंड, यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंटर एनी थ्री नंबर, आप तीन नंबर एंटर करो। मैं फोर ले लेता हूँ, नाइन फाइव, और यहाँ पे मैसेज में एक दे रहा है नंबर इज नॉट इक्वल, यानी ये तीनों नंबर इक्वल नहीं है। अब फिर से मैं इसे बंद करके एग्जीक्यूट करता हूँ, फिर से कंपाइल एंड रन, और इस बार मैं नंबर सेम डालता हूँ और चेक करता हूँ कि क्या नंबर इक्वल है या नहीं है। मैं लिख लेता हूँ फोर फोर एंड फोर। तो यहाँ पे friend all number is equal का मैसेज आ रहा है। आई होप फ्रेंड आपको समझ में आया होगा कि तीन नंबर का इक्वल कैसे चेक कर सकते हैं। तो thank you for watching, like कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और थोड़ा सा प्यार हमें ज़रूर दीजिए। Thank you.